hello friends, कैसे आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग बढ़िया होंगे। मैं हूं कौशु, cook with kaushu में स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज आपके साथ शेयर करेंगे बहुत ही चटपटा सा कुरकुरा सा स्नैक्स जो आप बहुत ही कम टाइम में बनाएंगे, साथ में हेल्दी तरीके से बनाएंगे, सब्जियों से बनाकर तैयार करेंगे और बहुत ही झटपट बनकर तैयार होगा। मेहमान आने पर या फिर आप सुबह से आप नाश्ते में आप इसको खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फ्रेंड्स, चलते हैं बनाने के लिए। तो यहाँ सबसे पहले मैंने लिया है 1 कप मैदा और नाप में 150 ग्राम के करीब है। साथ में मैंने चौथाई चम्मच नमक का डाला है, 1 चम्मच मैंने तेल का डाला है। अच्छे से मसल लेंगे। तो ये मैं 2 मेंबर के हिसाब से बना रही हूँ, आप अपने मेंबर के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ हाथ से मैंने इसको अच्छे से मसल लिया है। साथ में हम हरा धनिया डाल लेंगे। तो हरा धनिया आप स्किप भी कर सकते हैं, इसका लुक देखने में बहुत ही अच्छा आता है, तो इसलिए मैंने हरा धनिया यूज़ किया है। और अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका अच्छे से आटा लगाएंगे। तो आटा हमें इसका ना ही ज़्यादा पतला लगाना है, जैसे हम पूड़ियों का आटा लगाते हैं हल्का सा टाइट, तो हमें इसको हल्का सा टाइट आटा लगाकर हम इसका तैयार करेंगे और अच्छे से इसको मसल लेंगे। तो थोड़ा सा इसके अंदर तेल लगा लेते जिससे थोड़ा सा नरम रहे। और तेल लगाने के बाद इसको हम अच्छे से मसलेंगे। तो यहाँ मैंने 2 मिनट तक इसको अच्छे से मसलते हुए बढ़िया से इसको लोच लगा लिया है। और लोच लगाने के बाद इसको हाथ से अच्छे से इसको बराबर कर लेंगे। तो गोल गोल करके मैंने इसको ऊपर से हल्का सा हम तेल लगा लेंगे और इसको 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे, जब तक हम बाकी की तैयारी करेंगे। और सोयाबीन को मैंने 10 मिनट पहले अच्छे से पानी में भिगो दिया था, तो ये काफ़ी अच्छे से फूल चुका है। अब इसका हम पानी हाथ से निचोड़ लेते हैं। आप चाहे तो कपड़े की सहायता से इसका पानी निकाल सकते हैं। तो यहाँ मैंने इसका सारा पानी हाथ से अच्छे से दबाते हुए निकाल दिया। अब इसको हम बिल्कुल बारीक बारीक क्रश करेंगे और बहुत ही आसानी से पिस जाता है। तो यहाँ देख सकते हैं मैंने इसको बिल्कुल बारीक बारीक अच्छे से पीस लिया है। इतना ही बारीक हमें इसको पीसना है। और यहाँ फ्रेंड्स मैंने पैन को चढ़ा दिया था, साथ में 2 चम्मच तेल डाला है, पत्ता गोभी बिल्कुल बारीक कटी हुई डाल ली, 1 गाजर डाला है और सोयाबीन क्रश करके रखा था वो डाल दिया। तो फ्रेंड्स यहाँ मेरा ये वीडियो स्किप हो गया था जिसमें पत्ता गोभी और गाजर डाला था। तो इसी के साथ में मसाले मैंने डाला hari mirch, namak, Chat masala, साथ में काली मिर्च डाल ली है। तो हमें मसाला इसके अंदर ज़्यादा यूज़ नहीं करना, बस थोड़ा सा ही मसाला यूज़ करना है। साथ में हम हरा धनिया डाल लेंगे ऊपर से। और हरा धनिया डालकर हम सभी सब्जियों को सिर्फ 1 मिनट तक ही पकाएंगे ताकि इसका क्रंचीपन बना रहे। और 1 मिनट तक मैंने इसको अच्छे से पका लिया। अब इसको हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो यहाँ मैंने फैलाकर इसको रख दिया है। तो यहाँ मैंने लिया है 2 चम्मच मैदा और थोड़ा सा पानी, तो पतला सा मैंने इसका सिरम बना लिया है। और आटे को हम लेके दोबारा से अच्छे से 10 से 15 सेकंड तक अच्छे से एक बार इसको लोच लगा लेंगे ताकि हल्का सा ये सॉफ्ट हो जाए। तो यहाँ हल्का से टाइट हो गया था, अच्छे से इसको सॉफ्ट कर लेंगे। और सॉफ्ट करने के बाद इसका हम इतनी लोई लेंगे जितने हम रोटी बनाते हैं उतनी लोई लेते हैं, उतनी हम इसकी लोई लेंगे। और इसको चकले के ऊपर अच्छे से हम तेल लगा लेंगे। इसके बाद हम इसको बिल्कुल पतला पतला बेल लेंगे, मोटा हमें बिल्कुल भी नहीं बनाना, बिल्कुल हमें इसका पतली सी चपाती बनाकर तैयार करनी है। तो देख सकते हैं मैंने इसको काफ़ी अच्छे से सारे बेलन के चकले के ऊपर अच्छे से इसको फैला लिया है। और अब इसका जो ऊपर का हिस्सा, उभरा सा हिस्सा होता है, इसको हम ऊपर नीचे से दोनों साइड से काट देंगे ताकि ये बराबर रहे। आप चाहे तो बराबर से भी काट सकते हैं अगर ज़्यादा फैला हुआ है। तो यहाँ इसको मैंने बराबर करने के लिए ऊपर नीचे से काट दिया है। और अभी इसके हम चार पीस करेंगे। तो यहाँ देख सकते हैं मैंने चौड़े चौड़े से मतलब रोटी को काफ़ी लंबा बेला है और बीच में से इसके बड़े बड़े से चार पीस कर लिए हैं। तो हमें ज़्यादा छोटा नहीं रखना है, हमें इस तरह से बड़ी रोटी बेलना है और इसके बड़े बड़े पार्ट ही रखने हैं। तो यहाँ देख सकते हैं मेरे पूरे चकले में रोटी आराम से आ गई। हमें इतना ही पतली रोटी लेनी है और इतना ही चौड़ा हमें बेलना है। और अभी एक कोने पे हम चारों तरफ से अच्छे से सिरम को लगा लेंगे। तो इससे हमारा ये स्प्रिंग रोल है बहुत ही आसानी से बहुत ही जल्दी बन जाता है, बिल्कुल भी टाइम लगता है। आप ज़रूर बना कर देखें। तो यह मसाला मैंने बीच में भर लिया है और अभी इसको हम इस तरह से अंदर दबा देंगे, जो मसाला वो अंगूठे की सहायता से अंदर दबा देंगे और इसको दोनों तरफ से हम फोल्ड कर देंगे तो इससे हमारा मसाला है वो बाहर नहीं निकलेगा। तो देख सकते हैं इस तरह से मैंने इसको मसाले को अंदर अंगूठे की सहायता से पूरा मसाला अंदर कर दिया है और इसकी ज़्यादा मोटी परत भी नहीं बनेगी इस तरीके से अगर हम बनाते हैं तो। और सिरम मैंने लगा के रखा हुआ है तो ये बहुत ही आसानी से चिपक जाता है। तो इसको हम दोनों साइड से अच्छे से और दबा लेते हैं तो बिल्कुल भी इसका मसाला बाहर नहीं आएगा। आप ज़रूर बनाकर देखें इस तरीके से, बहुत ही जल्दी बनता है और बहुत ही आपको क्रिस्पी भी लगेगा, बहुत ही आपको मज़ा भी आएगा। तो यहाँ मैंने इस तरह से इसको तैयार कर लिया है। सभी को मैं इसी तरीके से तैयार करूँगी और आपको एक और बनाकर दिखाती हूँ। तो दूसरे को भी मैंने इसी तरीके से मसाला भर लेंगे और साइड साइड में इसे अच्छे से दबा देंगे और दबा के इसको अंगूठे की सहायता से मसाला को हम अंदर कर लेंगे और इसको अच्छे से फोल्ड कर देंगे और हाथ में लेके इसको दोनों तरफ से अच्छे से इसको दबा देंगे तो हमारा मसाला बाहर नहीं आएगा। और फ्रेंड्स, आप इस तरीके से कई रोल बनाकर तैयार कर सकते हैं, एक साथ कई रोल बन जाते हैं। तो कोई भी बड़ा सरफेस ले ले, उस पर आप तीन से चार रोटी का आटा एक साथ लेके अच्छे से पतला पतला बेल ले, उसके बाद आप मसाला भर सकते एक साथ कई रोल तैयार कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से मैंने सभी रोल को तैयार कर लिया है। तो यहाँ देख सकते हैं मैंने सभी को तैयार कर लिया है और यहाँ तेल को मैंने अच्छे से गर्म कर लिया है।
और गरम करके इसको हम हल्का सा ठंडा कर लेंगे। इसके बाद ही हम डाल लेंगे। गरम तेल में हमें इसको नहीं डालना है, नहीं तो एकदम से फूल जाएंगे और फूलने के बाद ये अंदर से कच्चे रह जाते हैं। तो हमें जब हल्का सा तेल ठंडा हो जाए तब इसके अंदर डाल लेंगे और गैस का फ्लेम हमें बिल्कुल ही मीडियम से भी कम रखना है, तभी अच्छे से क्रिस्पी से बनकर तैयार होंगे। तो यहाँ इस तरीके से मैंने फ्रेंड्स सभी को अच्छे से क्या करके डाल दिया है और जैसे ही हल्के से फ्राई हो जाएंगे नीचे से, हम इसको उसी टाइम पलट लेंगे। हमें ज़्यादा देर तक एक साइड में इसको नहीं रखना है। तो यहाँ इसको मैंने सभी को एक एक करके अच्छे से इसको पलट लिया है और इसको हम लगातार चलाते रहेंगे, पलटते रहेंगे। एक साइड में हम इसको ज़्यादा देर नहीं रखना है, नहीं तो नीचे से लग जाते हैं, जले जले से बनते हैं। हम इस तरीके इसको दो से तीन बार तक अच्छे से पलट उलट करके अच्छे से इसको फ्राई करेंगे और बिल्कुल गैस को हमें धीमे रखना है, ज़्यादा तेज़ हमें गैस नहीं रखना है। तो इस तरीके से अगर हम बनाते हैं तो बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। अगर हम तेज़ आंच में इसको एक साथ डाल देते हैं तो जल्दी फूल जाते हैं और अंदर से कच्चे रह जाते हैं। तो आप इसका कलर देख सकते हैं। इसको मैंने बिल्कुल ही धीरे धीरे पकाया, साथ में पलटती रही तो इसका काफ़ी क्रिस्पी सा कलर आया है और काफ़ी क्रिस्पी और करारे से बनकर तैयार हुए फ्रेंड्स। तो आप इस तरीके से आप इसको धीरे धीरे फ्राई करें। तो यह देख सकते हैं, देखने से कितना अच्छा लग रहा है, बहुत ही अंदर से भी हेल्दी भी हैं, साथ में बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होते हैं। आप ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। तो यहाँ अभी हम इसको निकाल लेते हैं। तो लीजिए फ्रेंड, हमारे रोल्स बनकर तैयार हैं, बहुत ही क्रिस्पी से और बहुत ही कुरकुरे से। तो एक आपको मैं तोड़ के दिखाती हूँ, अंदर से भी काफ़ी हेल्दी बने और बहुत ही टेस्टी बनते हैं। इस तरीके से अगर बिना मसाले के बनाते हैं तो काफ़ी अच्छे लगते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं और देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।